मैं भगवान से कामना करता हूँ, यह बहुत अच्छा हो और बहुत सुपर ही धन्युपाइब मैं भगवान से कामना करता हूँ, यह बहुत अच्छा हो और बहुत अच्छा हो और प्यार तो हर ब्यक्ति को पसंदाता हूँ जो है यह सुकला बरन है, एक दम और चार पुझा वाले हैं, और हर इंसान को यह बहुत अच्छा हो और लोग में लक्षमी, तो की विश्डु भगवान की पतनी लक्षमी है, हर व्यक्ति को हर मंगल चाहिए, सुप चाहिए, वहाहन चाहिए, हर व्यक्ति की अनंत मनों कामना होती हैं तो हमारे विश्डु भगवान जो भारन खोष्ण करता है इसलिए विश्डु भगवान के विना असमितों के विना इस मुतलोग में रहना बहुत मुश्किल होता है और यह हर व्यक्त के लिए और हर दिवपानी प्रानी के लिए मंतर में हर वपक्षी, जल, थल, नव, आकाश, हर भेक्त, हर चीज का इसमें नाम आया है, इसलिए हर मंतर में अक्तु विवा में मंगल प्रत्विया मंतर पड़ा है। क्योंकि सर के जो भी फिल्म बने है, इसमें बहुत ही अच्छा है, इसमें एक्षन, मांस और सभी घरपरवार जो बैटके सब एक साथ देख सकते हैं। क्योंकि सब्सक्राइब आपके सब्सक्राइब प्रत्वार जो बने हैं। इसमें प्रत्विया में प्रत्विया में बने हैं। मेरा नम राजरामा है, मेरा नम राजरामा, में अधर इश्क है बड़ा वेदर दी यहां पर प्रमोशन चल रहा है। और लाग तो हम लोग यहां पर कोरिग्राफर हैं। DP को और हम लोग यहां पर choreographer से और यह भी नॉर्मल भी नहीं आती हम लोग इधर सिखाते हैं यह लोग ही समलते हैं हाँ तो हम लोग यह हैंडल करते हैं पट दी आती हमारा करके और यहां पर promotion चल रहा तो हम लोग यहां इनका थोड़ा support करना है कि हाँ सब्सक्राइब करते हैं जोर्म पर सुष्टाइल सेनी का वुढ़ने अ मेरा नम अरुन कुमार दूबे है फिल्म प्रोडूसर मेरे बैनर का नाम है स्री सद्गुरु इंटर्टेन्मेंट हाउस और मैं भोड़पुरिया दर्शकों को और मीडिया भायों को परणाम करता हूं अब यह इसक बड़ा धर्दी फिल्म इसके डारेक्टर राम यदौ जी है इसमें रानी जी है बहुत अच्छा काम इसमें हुआ है अभी रादे रंगीला हमने सेंसर के लिए दिया है जल से आजाएगी वसे फिल्म को में जल से रीलीज करेंगी करें और वह स्टेश्विन को हमारे कई लोग हैं और थोड़ा हमारा भी सब बस मैं चाहता हूँ अच्छी बने अच्छी बन गयी है और इसको बहच्पिरा दसकोष से बज़ारीश करता हो कि फिल्म को अच्छी तरह से देखें और इसको शूपर डूपर हीड बनाएं इसमें गुंजन और इनकी जो रानी की कभी अच्छी केमिस्ट्री है और फिल्म हीड हूँ मैं शुब कामना इसलिए देना चाहता हूं कि बड़ी खुशी की बात इसबात की है कि हैं नया एक हीरो रोई तराज जादा हो अपने इंडस्टी भौषपरी इंडस्टी में जो था रमठब किया और नए हिरों के साथ भौषपरी इंडस्डी का एक बड़ा अच्छा यह रहा है कि जितने भी नए क्लाकार आते हैं तो हमारे साथ जो बड़ी हिरोईने वह सब्सक्राइब जो चले हैं तो जैसा कि मैं उत्तर भारती हूं तो कहना भी चाहूंगी कि अभी तो भूच्पुरी मुवी ने हर जगे अपना वर्चस को बढ़ाया है और मुंबई में भी और हर जगे अभी भूच्पुरी कलाकारों ने अपने कार्य से अपनी पहचान बनाई है तो उन सबी को धेर सारी शुक्ता बना है हमारी तरफ से धन्यवार जी हाँ इस फिल्म में मैं राधा की किरदार में आप लोगों को नज़र आऊंगी फिल्म लॉव ट्राइंगल है रोईतराजी है रानी चैटे जी जी है और मैं हूं और बहुत सारे अच्छे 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 अक्टर्स है और लॉव स्टोरी है और इसके टाइटल से ही समझ में आ रहा हूँगा कि लव स्टोरी है और बहुत अच्छी खुबसूरत गाने बने हैं और हमारी फिल्म रिलीस हो रही है आठ तारीकों आठ जुन कुपरे भिहार और ज्हारकन में और गाने यूट्यूब पे आ चुके हैं और लोगों को बहुत पसंद आ रहे हैं वाल वाइड ने रिलीस किये ह अच्छी लगेगी तरेलर लोगों को बहुत अच्छा लगा डिजाइन पॉस्टर सब पसंद आये तो मुवी भी लोगों को बहुत अच्छी लगेगी कोई गारंटी नहीं होती क्योंकि हम ये तो दर्शकों पर डिपेंड करता है कि किस फिल्म को कितना प्यार मिलेगा और आजकल बोजपुरी के जो हालत है वो आप लोगों को भी पता है कि फिल्म बहुत जादा हिट नहीं हो रहे हैं लेकिन हम जब भी कोई अक्टर कलाकार क इसे भी फिल्म में काम करता है वो अपना 100 percent देता है और अज़स करता है कि उसके किरिदार को उसके फिल्म को लोग दर्शक बहुत करेंगे तो मुझेत उमीद है कि दart fled Quandла कि अभी तक मुझे पसंद करते आई हैं या मेरी मुष्क को पसंद कर्ल् leopard का र्याए हिसकर तो कही कि अभी थोदे पहले एक इंटर्वी में रानी जी कह रही थी कि पैसा वसूल मुवी तो वाकिया जो भी आपका पैसा होगा वसूल हो जाएगा उस तरग की मुवी है कि अभी एक पैसे जो आपको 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 याद रहे लाएगा बहुत सारे मुवेंस हैं अचली जब पहले हम लोग शूटिंग कर रहे थे तो सबसे पहले शूटिंग स्राट वी थी बीटा में तो बीटा में था तो वहां पर अचली पब्लिक को अंट्रोल क करने लग जाते थे एंड पर अचानक से वह उनका एक डालोग कोटी कोटी प्रणाम वह मुझे हमेशा जब भी सेट पर होती थी क्योंकि मैंने इस फिल्म में ब्लू लेंसर पहने हैं तो मुझे हमेशा बोलते थे जैसे मैं एंटर होती थी उनका पहला डालोग आता नीली क्योंकि आंकों वाली तो बहुत चड़ाते रहते थे बहुत मज़ा था था सेकंड शेडियों हम लोगों ने किया था मेरे गानों के लिए हम लोग गए थे गुजरात दमन साइड गए थे और बड़ा अच्छा मौसम ता उस पक्तो बारिश बारिश हो रही थी वहां पर त तीसरा शेडूल हम लोगोंने मुंबई में किया था यहां पर रानी जी और मेरा साथ में गाना हुआ था जब मैं बिहार शूट करे थी उस दोरां मैंने सबसे ज़्यादा एंजॉय किया क्योंकि वहां का खाना वहां के लोकल खाना कुछ ना कुछ मंदिरों में जाना जब अब अब बिढ़ बड़ जब करना चाहिए यह जब आपको अब आपको चुछ धना की भी जब सिर्ट करना चाहिए कुछ दिनों होता भी है वो बड़ा ताम जाम में पूरे डाइटिंग से पहले डाइटिंग का सामान हाँ जाता है बस मुझे नहीं मतला डाइटिंग करनी मुझे नहीं खाना है मिठा नहीं खाना है चोकलेट नहीं खाना है आइस्क्रीम नहीं खाना है बहुत सरी चीज़ ऐसी सोचती हूं लेकिन आइस्क्रीम नहीं खाना है तो मेरी डाइटिंग मैक्सिमम जो है वो पाच्छे दिन के उपर कभी वहीं नहीं पाती है तो मैं बेंदास खाती हूं इंजॉय करते हूं मुझे वाकरी लोकल पूट बहुत मुझे छुट डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें वहां कि लोकल जो इस फिल्म रिलीज है इस बड़ा बेदर्दी है आप लोग इसे जरूर जाके देखे हैं बिहार जारकन में रिलीज हो रही है कमर्शल सिनेमा है मेरा बहुत सारा डांस है इस फिल्म में गुंजन के रुमैंटिक सॉंग्स और रोहित बहुत अच्छा काम किया है रोहित जी आगर अच्छा काम करेंगे मैंने से कहा कि इंपर्वमेंट इस बेरी इंपॉर्टेंट आपकी पहली दूसरी तिसरी फिल्म तक आपकी थोड़ी सी कम्यों को लोग माफ कर सकते लेकिन आपको इंपुज जरूर करना है तो अगर वो इंपूर करेंगे तो डैफिनिटल किया किसी के साथ कोई प्रॉब्लम नहीं हुआ क्योंकि हो सकता है किसमे रिवेवियर वैसा रहा हो मैं बहुत ही अपने आप के रग्टर में बहुत जाधा इन्वॉल्ड रहती हो और गुंजन इस नीचर बहुत अच्छा है तो बहुत मज़ा आ उसके साथ काम करूए अच्छा रड़ी जी महुत सब्सक्राइब करें कि अगर आपके प्रफॉर्मेंस में जान है तो आप जरूर कुछ कर सकते हैं और आपकी अगर रियालिटी है अगर आप किसी को रुला देंगे तो डेफिनेटली आप बहुत अच्छा गाम कर सकते हैं अच्छा राणी अप में कुछ स्ट्रगल किया थे तो अच्छा रहे हैं नहीं मैंने स्ट्रगल तो नहीं किया हैं मैं इस मामले में लखी रही हूँ मैं स्कूल में थी जब मुझे पहली फिल्म मिली सस्रा बड़ा पैसा वाला टेंस्टेंटर में थी और वो ऐसा एक एज होता है कि आपको पता नहीं होता आप क्या कर रहे हैं क्योंकि वो ऐसी एज थी जिसमें मैं स्कूल से एक बज़े आती थी बैटमिंटन खेलने दो गंडे जाती थी फिर खाना खाती थी सो जाती थी तो शुटिंग भी मेरे लिए ऐसी थी शुटिंग में जाती थी जो बोलते थे वो करती थी खाना खाती थी सोचाती थी तो उस ताई में सा पता नहीं था लेकिन एक स्टार बनने के बाद आपको उस पोजिशन को मेंटन करने का जो स्ट्रगल है वो मैंने जरूर किया है और मुझे लगता है वो हर एक्टर को करना पड़ता है अच्छा आपने इंदे सालों सापने के सब्सक्राइब है तो कोई ऐसा रूल जो अभी तब आपने किया हो आपको कभी की इच्छा हो और ऐसा रूल बाकी है नहिए कोई इसे, बाकी किरदार नहीं है लेकिन हे रहा है। तक छी नहीं कहते हैं, मैंने सपली हैं, नहीं कैंष worship looking at a guy, सब्सक्राइब रहा हैं किसि रही क्येत के तक प्रश्रोप किया कुझा है। ह मmente् bulb रही हुआ है कि बहुत एकसि ऐस वात इ Bowl इस व्हांट ने FREV में इस फिल्म के लए क्यूंकि है अ उस फिल्म के लिए क्यूकस कि अ मुअ ने बहुतली काराएं बहुत एस फिल्म के लिए बहुताइँP इसी चर्टर में बहुत लेट होता जाता है, लेकिन मैं बहुत कूल हूँ, बहुत अच्छे से, बहुत आराम से करना है, तो अभी चार-पांच फिल्मों पे काम चल रहा है बारिश आने बारिश के शुरुआत है, तो फिचर प्लानियों है, इसकर आसे बारिश को कि दुपर समढाना है कोई बारिश, कोई गर्मी और कोई ठंड नहीं होती, जब शूटिंग होगी तब जाना पड़ेगा, और बारिश है तो बारिश में भी काम करना पड़ेगा, तो ऐसा कोई प्लान नहीं है मेरा, लेकिन हो सता है कि मैं गोवा ट्रिप पे जाओं